नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। शारदीय नवरात्रि के पांचवें दिन श्री उपांग lalita panchami व्रत या lalita jayanti का पर्व मनाया जाता है। देवी ललिता को त्रिपुर सुंदरी के नाम से भी जाना जाता है। ये 10 महाविद्याओं में से एक है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि साल 2022 में lalita panchami कब है, दिन व दिनांक क्या रहेंगी, पंचमी की तिथि क्या रहेगी, पूजा की विधि क्या है और क्या है कथा व महत्व। तो चलिए शुरू कर लेते हैं वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी व्रत एवं त्योहारों की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज का वीडियो। lalita panchami का व्रत बहुत फलदायी माना जाता है। मान्यताओं के अनुसार इस दिन ललिता देवी की पूजा जो व्यक्ति पूर्ण भक्तिभाव से करता है उसे देवी की विशेष कृपा प्राप्त होती है। इस व्रत के बारे में स्वयं भगवान श्री कृष्ण ने कहा है कि ये व्रत सुख, संपत्ति, योग, संतान प्रदान करने वाला है। संतान के सुख एवं उसकी लंबी आयु की कामना हेतु इस व्रत को किया जाता है। lalita panchami के दिन व्रती को सूर्योदय से पूर्व उठकर स्नान आदि से निवृत्त हो जाना चाहिए। उसके पश्चात स्वच्छ वस्त्र धारण करना चाहिए और व्रत का संकल्प लेना चाहिए। घर के ईशान कोण में पूर्व या उत्तर दिशा की ओर बैठे और माता रानी की पूजा करें। सबसे पहले शालिग्राम जी का विग्रह, कार्तिकेय जी का चित्र, माता गौरी और भगवान शिव की मूर्तियों समेत सभी पूजन सामग्रियों को एक जगह एकत्र कर ले। पूजन सामग्रियों में तांबे का लोटा, नारियल, कुमकुम, अक्षत, हल्दी, चंदन, अबीर, गुलाल, दीपक, घी, इत्र, पुष्प, दूध, जल, फल, मेवा, मौली, आसन इत्यादि है। पूजा के दौरान माता के मंत्रों का जाप करें। अंत में जो भी आपकी मनोकामना हो उसे माता से कहे। यदि आपके संतान नहीं है तो आप अपने लिए संतान सुख की कामना भी कर सकते हैं। इसके बाद मेवा, मिष्ठान और मालपुए एवं खीर का भोग माता को लगाएं। आरती करें और उसके पश्चात प्रसाद का वितरण सभी में करें। lalita panchami साल 2022 में 30 सितंबर 2022 दिन शुक्रवार को है। अश्विन शुक्ल पंचमी तिथि का प्रारंभ होगा 29 सितंबर की रात बारह बजकर आठ मिनट पर और समाप्ति होगी 30 सितंबर की रात दस बजकर चौंतीस मिनट पर। ललिता देवी की कथा के अनुसार माता सती अपने पिता राजा दक्ष द्वारा अपमान किए जाने पर यज्ञ की अग्नि में अपने प्राणों को त्याग देती है। तब भगवान शिव उनके शरीर को उठाए तीनों लोकों में घूमने लगते हैं। ऐसे में पूरी धरती पर हाहाकार मच जाता है। जब भगवान विष्णु अपने सुदर्शन चक्र से माता सती की देह को विभाजित करते हैं तो भगवान शंकर को हृदय में धारण करने से उन्हें ललिता के नाम से पुकारा जाता है। lalita panchami के दिन लोग विधि पूर्वक देवी ललिता के साथ स्कंद माता और भगवान शंकर की भी पूजा अर्चना करते हैं। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।